बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लेके आए हैं चिकन काली मिर्च ग्रेवी की रेसिपी। अगर आपके घर में कोई दावत है या फिर गेस्ट आने वाले हैं तो झटपट से आप ये रेसिपी बना सकते हैं और इतनी मज़ेदार सी रेसिपी है ये कि गेस्ट आपसे इसकी रेसिपी पूछ कर जाएंगे। बहुत ही कम मसालों में बन जाने वाली ये रेसिपी बनाने में जितनी आसान है, खाने में उतनी ही ज़्यादा मज़ेदार है। तो चलिए फिर अपनी रेसिपी की तरफ आते हैं और रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हमने ये दो दरमियाने साइज़ की प्याज लेके इनको बारीक कट कर लिया था, फिर इसके बाद इनको गोल्डन ब्राउन फ्राई करके निकाल लिया है। अब ये हमने आधी गड्डी हरा धनिया ले लिया था और तकरीबन पंद्रह से बीस हमने ये तीखी हरी मिर्चें ली हैं और ये आधा पाव दही है। दही के अंदर हम ये हरा धनिया, हरी मिर्चें और प्याज डाल के ब्लेंडर के जग में इसका बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। इसको हम पीस लेंगे ब्लेंडर के जग में बिल्कुल बारीक। तो हमने ये देखें प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्चें और दही डाल के इसको बारीक पीस लिया है। अब ब्लेंडर के जग को साफ़ कर लेते हैं, इसमें पानी डाल के इसका तमाम जो पेस्ट इसमें रह गया है जग के अंदर वो निकाल लेंगे। इस तरह से ये पेस्ट तो हमारा तैयार हो गया है। अब जिस पैन के अंदर हमने प्याज को गोल्डन ब्राउन किया था उसी के अंदर हम ये चिकन काली मिर्च ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। तो एक कप के करीब हमने ये कुकिंग ऑयल ले लिया है और ये डेढ़ के जी हमारे पास चिकन थी जो कि मिक्स बोटी है। अब इसके अंदर हम एक खाने का चम्मच नमक डाल देते हैं और दो खाने का चम्मच ये भर के हमने ले लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अब चिकन को हमें भून लेना है जब तक कि इसमें से जो मखसूस स्मेल होती है चिकन की वो ख़त्म नहीं हो जाती है और चिकन का रंग चेंज नहीं हो जाता है। और जो पानी वगैरह चिकन छोड़ेगी उस पानी जब तक ड्राई नहीं हो जाता है इतनी देर तक हम इसको भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है ये और अगर घर में कोई दावत हो या फिर आपके यहाँ गेस्ट आने वाले हों तो इस रेसिपी को आप झटपट से बना भी सकते हैं और पसंद भी बहुत की जाने वाली ये रेसिपी है। बच्चे बड़े सभी बहुत ज़्यादा शौक़ से खाते हैं क्योंकि ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होती है, बहुत कम मसालों में बन जाती है ये। चिकन जो है बहुत अच्छे तरीके से हमारी भुन रही है। आप देखें इसमें चिकन का जो कलर है चेंज हो गया है। अब जो हमने पेस्ट बनाया था दही, हरी मिर्चों का, प्याज का और हरा धनिया का, वो इसके अंदर डाल के और चिकन को हम भून लेते हैं इसके साथ जब तक कि बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाता है इसमें से पानी, इतनी देर तक हम इसको भूनेंगे। फ्लेम को हमने इस वक्त बिल्कुल लो कर दिया था क्योंकि हमने इसके अंदर दही डाला है। अगर हम फ्लेम को हाई रखेंगे तो दही की इसमें गुठलियाँ भी बन सकती हैं। अब इसके अंदर हमने ये धनिया पाउडर डाल दिया एक खाने का चम्मच और एक खाने का चम्मच ही सफ़ेद ज़ीरे का पाउडर और इसको हम भून रहे हैं। बहुत अच्छे तरीके से हम इसको भून लेंगे।
तो अगर आपको चिकन काली मिर्च ग्रेवी की रेसिपी पसंद आ रही है और आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली तमाम रेसिपीज़ आपको बआसानी मिल सकें। अब इसके अंदर हमने एक खाने का चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है। बिल्कुल लास्ट में हमने इसको इसलिए डाला ताकि कलर चेंज नहीं हो हमारी ग्रेवी का। और दो खाने के चम्मच ये नींबू का रस। देखें ऑयल इसमें बिल्कुल सेपरेट होना शुरू हो गया है। अब ये आधा कप के करीब हमने फ्रेश क्रीम ली थी, इसके अंदर थोड़ा सा हमने दूध भी डाल दिया था क्योंकि अगर हम डायरेक्ट फ्रेश क्रीम इसके अंदर डाल दें तो फ्रेश क्रीम फट भी सकती थी ग्रेवी के अंदर। फ्लेम को हमने इस वक्त बिल्कुल लो कर दिया था जिस वक्त हमने फ्रेश क्रीम डाली है। अब इसको हम मिक्स कर देते हैं ग्रेवी के अंदर अपनी और इसको मिक्स करके फिर हम इसको दम फ्लेम पे रख देंगे। बहुत अच्छी सी इसमें से खुशबू आ रही है, बहुत कम मसालों में बन गई है ये और कितनी जल्दी तैयार हो जाने वाली ये रेसिपी है। तो तकरीबन पाँच से छः मिनट तक हमने इसको बिल्कुल दम फ्लेम पे रख दिया है। अब ऊपर से हम इसके एक चाय के चम्मच ये गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और फिर इसको मिक्स करने के बाद लंबाई में कटी हुई बड़ी वाली हरी मिर्चें और जूलियन कटिंग में कटी हुई अदरक डाल देंगे। तो इस तरह से कितनी झटपट से हमारी ये चिकन काली मिर्च ग्रेवी रेडी हो गई है। तो बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है ये, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर चिकन की मज़ीद रेसिपीज़ आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर ज़रूर विज़िट कीजिए। इंशाअल्लाह आपको चिकन की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाते हैं। देखिए माशाअल्लाह से कितनी अच्छी लग रही है देखने में। ऊपर से हमने इसके हरी मिर्चें और जूलियन कटिंग में कटी हुई अदरक डाल दी है। बहुत ही अच्छा सा कलर आया है इसके अंदर और बहुत ही मज़ेदार सी लग रही है देखने में। तो चपाती के साथ या फिर तंदूरी रोटी के साथ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अब हमें इजाज़त दें और मज़ेदार सी रेसिपीज़ को ट्राई करते रहें, इनको एंजॉय करें और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और अपनी राय देते रहें। अल्लाह हाफिज़।